हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपनी फ़ाइल को अपने C program में ओपन करेंगे और कैसे उसमें ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे डाटा फाइल्स की। सबसे पहले समझेंगे डाटा फाइल्स कितने तरह की होती हैं, क्या होती हैं डाटा फाइल्स। फिर हम लोग बात करेंगे कि कैसे आप एक अपनी फ़ाइल को ओपन करेंगे अपने प्रोग्राम में, उसको एग्जाम्पल के साथ देखेंगे। देखिए डाटा फाइल्स क्या होती है, जो भी आपका डाटा कंटेन करती है उसे डाटा फाइल कहते हैं। डाटा फाइल हमारी सिस्टम में दो तरह की होती हैं, दो टाइप की होती हैं। सबसे पहला जो टाइप होता है जिसे हम नॉर्मली यूज़ करते हैं, जैसे कोई टेक्स्ट फाइल या सीएसवी फाइल, उसे हम कहते हैं स्ट्रीम ओरिएंटेड फाइल, ठीक है। और सेकंड जो टाइप की होती है उसे हम कहते हैं लो लेवल, लो लेवल या फिर आप उसे सिस्टम ओरिएंटेड भी कहते हैं, system oriented file, oriented data file, ठीक है। ये दो तरह की आपकी फ़ाइल होती हैं। तो किस तरह की फ़ाइल में हम वर्क करने वाले हैं, हम लोग काम कर, हम लोग पढ़ने वाले हैं स्ट्रीम ओरिएंटेड फाइल, ठीक है। स्ट्रीम ओरिएंटेड फाइल को मैं सिंपल फाइल से कहूँगा, ठीक है। जब मैं फाइल कहूँ तो आप समझ लीजिएगा मैं सिस्टम ओरिएंटेड फाइल की बात कर रहा हूँ। मतलब जैसे text file, C S V file, Excel file, ये जो फाइल्स होती हैं आपकी, ये आपकी क्या आती हैं, सिस्टम ओरिएंटेड फाइल्स में आती हैं। और लो लेवल में फाइल में क्या आती हैं, जो आपके सिस्टम्स में यूज़ होती हैं उनको हम लो लेवल फाइल कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे स्कोप के बाहर है अभी, जो इंपॉर्टेंट स्ट्रीम ओरिएंटेड फाइल्स है। अब ये यूज़ क्यों करते हैं, कैसे फाइल को ओपन करते हैं, उसमें क्या क्या ऑपरेशन लगाते हैं, वो हम सीखेंगे। देखिए जब भी हम किसी भी फाइल में काम करते हैं तो हमारा सबसे पहला स्टेप होता है बफर को क्रिएट करना। अब ये बफर क्या होता है और इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो थोड़ा डिटेल में जा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जब भी आप कोई इंस्ट्रक्शन लिखते हैं, जैसे अगर मैंने लिखा पुट्स, इस तरह से लिखा, ठीक है, और या फिर मैंने गेट्स लिखा, ठीक है, तो ये जो ऑपरेशन होता है ये क्या करता है, आपका जो सिस्टम होता है उसे कॉल करता है, सिस्टम कॉल करता है, ठीक है। सिस्टम कॉल में क्या होता है, वो जो कर्नल होता है वो कॉल होता है, ठीक है। तो जैसे कि आपको एक यूज़र से एक इनपुट लेना है, ठीक है, या फिर एक इनपुट प्रिंट करवाना है, तो आप क्या करेंगे, सिस्टम को कॉल करेंगे, वो सिस्टम क्या करेगा, आपके इस कॉल का जवाब देगा और फिर आपका ऑपरेशन परफॉर्म होगा। एक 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 करके आपका यहाँ पर ऑपरेशन होता है वन बाई वन, ठीक है। सिंपल भाषा में समझा रहा हूँ काफ़ी, ठीक है। तो वन आप क्या करते हैं, जैसे कि आपको कोई, आपको कोई काम करवाना है तो आप क्या करेंगे, सिस्टम कॉल कॉल करेंगे तो कर्नल उसको हैंडल करेगा, फिर आपको, आपको ये रिटर्न में जवाब देगा। तो इस तरह से वन बाय वन डाटा, जैसे ये डाटा लिया, इसके लिए सिस्टम कॉल किया, ठीक है, फिर इसने सिस्टम कॉल ने रिटर्न किया, कर्नल ने रिटर्न किया, ठीक है, इसका आउटपुट दिया, फिर आपने आउटपुट जनरेट करवाया, फिर बी आपका क्रिएट हुआ, फिर इसने सिस्टम कॉल किया, फिर ये जनरेट हुआ, तो इसमें बहुत टाइम लग जाता है। तो इस केस में यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर इसको ऑप्टिमाइज़ करने के लिए एक बफर बना लेते हैं, एक साइज़ बना लेते हैं, ठीक है। ये क्या है, एक memory है जो कि हीप के द्वारा दी जाती है, ठीक है। हीप मैंने आपको बता चुका हूँ, स्टैक क्या होता है, हीप क्या होता है, ठीक है। तो वहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, एक हीप क्रिएट, वहाँ पर आपका एक हीप क्रिएट हो जाता है। ये एक बफर है, ये क्या करेगा, एक साथ सारे इनपुट्स को ले लेगा, ए बी सी डी जो काम कराना होगा सिस्टम कॉल को वो एक साथ उसको रख लेगा, फिर एक ही सिस्टम कॉल करवाएगा और उसी से सारे ऑपरेशन करवा देगा। ये वही चीज़ हो गया कि आपके पास बहुत सारी एप्लीकेशन आती जा रही हैं, ऐसा नहीं कि आप हर एक एप्लीकेशन को वन बाय वन पास करे जा रहे हैं अपने सुपीरियर के साथ, फिर वो उसका रिप्लाई कर रहा है। आप कुछ नहीं कर रहे हैं, आप जितनी एप्लीकेशन आ रही है उसको एक साथ इकट्ठा कर ले रहे हैं एक घंटे में, दो घंटे में, फिर उसको एक साथ अपने जो ऑफिसर है, जो आपका हेड है, उसको भेज दे रहे हैं, फिर वो एक साथ आपका सब में साइन करके आपको रिटर्न कर दे रहा है। वो यही चीज़ यहाँ पर भी हो रही है, उसके लिए हम लोग बफर क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप क्या होता है, बफर क्रिएट करना, जब भी हम किसी भी सिस्टम ओरिएंटेड फाइल को यूज़ करते हैं। अब बफर कैसे क्रिएट करेंगे, बफर क्रिएट करने के लिए सबसे सिंपल आपको क्या लिखना होता है, सबसे पहले लिखना होता है फाइल, और फाइल जो लिखना होता है वो कैपिटल में होता है आपका, ठीक है। सबसे पहले जब भी आप प्रोग्राम लिखेंगे तो आप क्या लिखेंगे, फाइल लिखेंगे कैपिटल में, ठीक है। फिर आप लगाएंगे एस्टिक और यहाँ पर कोई भी पॉइंटर दे देंगे, पॉइंटर का नाम दे देंगे, जैसे मैंने पीटी दे दिया तो ये इसका पॉइंटर का नाम हो गया। अब ये देखिए, ये जो पॉइंटर होगा एक्चुअली में ये किसको पॉइंट करेगा, बफर को पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। बफर की स्टार्टिंग लोकेशन को अब ये पॉइंट आउट करेगा, ये इसका काम है, ठीक है। क्योंकि जब आप फाइल को रीड करवाएंगे तो वहाँ पर क्या होगा, इस बफर में इसका डाटा स्टोर होगा, ठीक है। ये आप समझ गए कि बफर क्यों क्रिएट करते हैं, ठीक है, क्या ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, और किस तरह से हम बफर को क्रिएट करते हैं। हम सिंपल लिखते हैं फाइल, फिर एस्ट्रिक में पीटीआर। एक पॉइंटर क्यों है, पॉइंटर इसलिए है ताकि हमारा बफर में memory, बफर में आपका क्या होगा, डाटा जा सके। और बफर में डाटा क्यों रखते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। अब मैं अपने प्रोग्राम को खोलता हूँ और वन बाय वन आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले तो मेरे को ये इंक्लूड करना पड़ेगा स्टूडियो आई ओ डॉट एच। इसी से, इसी के अंदर आपका क्या होता है, फाइल यहाँ पर एग्जिस्ट करता है। और ये फाइल हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पॉइंटर क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है, एफ पी नेम से, ठीक है। फिर मैंने एक इंटीजर लेंथ लिया है और मैं फाइल को ओपन कैसे करूँगा, सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पर लिखना है एफ पी जो आपका पॉइंटर है। हम ऐसा क्यों लिख रहे हैं, ताकि हमारा बफर में इसका डाटा क्या हो, स्टोर हो सके। फिर हम यूज़ कर रहे हैं Ffopen का। Fopen क्या होता है, किसी भी फाइल को ओपन करने के लिए यूज़ किया जाता है। फिर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर फाइल का नेम देते हैं, ठीक है, डबल कोटेशन फाइल का नेम दिया। उसके बाद हम यहाँ पर किस तरह का उसमें ऑपरेशन कराना चाहते हैं वो देते हैं। तो ये ऑपरेशन कितने टाइप के होते हैं वो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर नोट्स बना लेता हूँ आपके लिए, ताकि आपको जब मैं पीडीएफ प्रोवाइड करूँ तो आपके पास यहाँ पर ये हो, ठीक है। तो सबसे पहले Fopen, Fopen हमने किस लिए यूज़ किया था, फाइल को ओपन करने के लिए। तो Fopen किस लिए यूज़ होता है, फाइल को ओपन करने के लिए। इसी तरह से बहुत सारे ऑपरेशन होते हैं, F scan, F print F, ठीक है। तो वो हम एक एक करके बात करेंगे जब उसको हम यूज़ करेंगे प्रोग्राम में साथ, ठीक है। तो Fopen, Fopen सबसे पहले क्या लेगा, फाइल का नेम लेगा।
ठीक है, फाइल का नेम, ठीक है, एक्सटेंशन के साथ देंगे आप, एक्सटेंशन आपको देना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर हम मोड बताते हैं कि किस मोड में उसको रीड करना है, ठीक है। देखिए यहाँ पर छह तरह के मोड होते हैं आपके। सबसे पहला सबसे पहला होता है आपका आर, जो कि आपका यूज़ किया जाता है रीड के लिए, ठीक है। एक होता है डब्लू, ये आपका यूज़ किया जाता है राइट के लिए, ठीक है। एक होता है आपका ए, जो कि यूज़ किया जाता है अपेंड के लिए, ठीक है। अब देखिए जब भी आप फाइल का नेम देते हैं तो अगर आपको रीड करना है तो वो फाइल आपकी एग्जिस्ट होनी चाहिए। सबसे पहली कंडीशन क्या है कि अगर आप रीड मोड यूज़ कर रहे हैं, आर मोड यूज़ कर रहे हैं, तो वहाँ पर उसकी सबसे पहली कंडीशन क्या है कि वो एग्जिस्ट करनी चाहिए। अगर वो नहीं होगी तो वो क्या करेगा, नल पॉइंटर को पास कर देगा, ठीक है। Fopen क्या करेगा, नल पॉइंटर को पास कर देगा अगर ऐसी कोई भी फाइल एग्जिस्ट नहीं करती होगी जो आपने नाम में दिया होगा, तो यहाँ पर नल पॉइंटर पास कर देगा, ठीक है। ये पहली कंडीशन इसकी क्या है कि यहाँ पर ये होनी चाहिए फाइल, वरना ये एरर पास कर देगा, नल पॉइंटर पास कर देगा, ठीक है। इसमें एक ही कंडीशन है। सेकंड राइट, डब्लू मोड से क्या होता है, राइट होता है। देखिए राइट मोड में ये क्या करता है, ये क्या करता है, सबसे पहला स्टेप क्या है इसका, क्रिएट अ न्यू फाइल, ठीक है। अगर आपने जैसे Vijay dot T X T name से एक फाइल बनाई है जिसमें आपने कुछ डाटा रखा हुआ है पहले से, ठीक है। फिर यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, Fopen और यहाँ पर Vijay dot T X T लिख रहे हैं और ठीक है, और यहाँ पर मोड डाल रहे हैं डब्लू मोड। तो यहाँ पर वो क्या करेगा, और यहाँ पर आपने जो फाइल का नेम दिया वो Vijay dot T X T दिया है, विजय आपकी पहले से एग्जिस्ट करती है। तो जब भी कोई भी फाइल आपकी पहले से एग्जिस्ट करती है तो वो उसको पूरा टोटली क्या कर देता है, डिलीट कर देता है और नई फाइल बनाता है इसी नेम से जो आपने नेम पास किया है Vijay dot T X T. तो लोगों को लगता है कि इसमें क्या हो रहा है कि जो आपने अगर इसमें डाटा रखा हुआ है तो ये डाटा डिलीट हो गया और फिर जो आपने डाटा लिखवाना है वो इसमें ऐड हो गया। एक्चुअली में ऐसा नहीं होता है। आपका क्या होता है, जो आपकी पूरा जो फाइल होती है पहले से एग्जिस्ट करी हुई वो पूरी की पूरी डिलीट हो जाती है, डिलीट हो जाती है, नई फाइल क्रिएट होती है उसी के नेम से और फिर उसमें डाटा ऐड होता है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, नई फाइल क्रिएट करेगा ऑलवेज, चाहे आपके पहले से एग्जिस्ट करती हो या नहीं करती हो, ठीक है। तो इसमें आपको ये कंडीशन ध्यान देनी है कि पहले से कोई सिमिलर नेम की फाइल ना हो, वरना आपका डाटा लॉस हो सकता है, ठीक है, राइट में। फिर आता है आपका अपेंड। अपेंड क्या करता है, जो पहले से ही फाइल एग्जिस्ट करती है, ठीक है, पहले से ही जो फाइल एग्जिस्ट करती है उसमें डाटा को क्या करता है, ऐड करता है, ठीक है। और अगर कोई भी फाइल एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है, अगर कोई भी फाइल एग्जिस्ट नहीं करती है तो ये क्या करता है, न्यू फाइल को क्रिएट कर देता है, ठीक है। पहला क्या बताया, अगर पहले से एग्जिस्ट करनी चाहिए तब उसमें आप डाटा अपेंड कर पाएंगे, ऐड कर पाएंगे नया डाटा, ठीक है। और अगर वो फाइल नहीं करती होगी एग्जिस्ट तो वो क्या करेगा, नई फाइल को क्रिएट कर देगा। ये तीन ऑपरेशन होते हैं, इसके अलावा तीन ऑपरेशन और होते हैं, ठीक है, जिनको हम कहते हैं आर प्लस, ठीक है, डब्ल्यू प्लस और ए प्लस। तो यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर रीड भी होगा और राइट भी होगा, ठीक है, रीड भी होगा राइट भी होगा, ठीक हो गया।
और ये फाइल में कंडीशन वही है सेम कि फाइल एग्जिस्ट करनी चाहिए वरना नल आपका रिटर्न हो जाएगा। दूसरा राइट, राइट में भी आप कर सकते हैं, रीड कर सकते हैं और राइट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें भी सेम कंडीशन है, अगर पहले से ही कोई फाइल एग्जिस्ट करती होगी तो उसको क्या कर देगा, पूरा डिस्ट्रॉय कर देगा, डिलीट कर देगा उसको, फिर नई फाइल क्रिएट करेगा, ठीक है। अब ए प्लस, ए प्लस में क्या कर सकते हैं आप, रीड भी कर सकते हैं और अपेंड भी कर सकते हैं, रीड भी कर सकते हैं और अपेंड भी कर सकते हैं, ठीक है। प्लस प्लस सब में जिसमें प्लस लग रहा है उसमें रीड तो कंपलसरी होगा, ठीक है, और जो ऑपरेशन करता होगा वो, और बस रीड में क्या होगा, राइट हो जाएगा, और राइट के साथ यहाँ पर रीड होगा और अपेंड के साथ रीड होगा, ठीक है। ये भी वही काम करेगा, अगर पहले से एग्जिस्ट करती होगी तो उसमें ऐड कर देगा डाटा को, वरना नई फाइल को क्रिएट करेगा। तो ये कुछ मोड थे आपके, ठीक है, जिनको हम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया। फिर यहाँ पर देखिए कितने तरह के ऑपरेशंस होते हैं, वो भी धीरे धीरे करके हम आपको बता देंगे एक एक करके। अब हमने कोड में आते हैं, जो चीज़ यूज़ हो रही होगी वो बताएंगे। फिर देखिए मैंने यहाँ एफ ओपन किया है, फाइल को ओपन किया है text dot T X T name से, ठीक है। इसमें मोड मैंने रीड लगाया है और एफ में सेव करवाया है इसको मैंने। फिर मैं यहाँ पर चेक करा रहा हूँ कि F P is equal to is equal to null है तो नहीं, ठीक है। अगर ऐसा होता है तो उस केस में क्या करा रहा हूँ मैं, एरर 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 प्रिंट करवा दे रहा हूँ, ठीक हो गया। फिर मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने यूज़ किया है Fseek, ठीक है, Ftell और एफ क्लोज, तीन चीज़ें मैंने यहाँ पर यूज़ की हैं, तीनों चीज़ों को एक एक करके एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। इसी तरह से मैं और प्रोग्राम लेके आऊँगा, ठीक है, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट फंक्शंस को यूज़ करूँगा, फिर उसमें आपको एक्सप्लेन करता हुआ चलूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले ये समझते हैं Fseek क्या है और एफ क्लोज क्या है और Ftell क्या है, ठीक है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं एफ क्लोज को। जैसे आपको नेम से ही समझ में आ रहा होगा कि एफ क्लोज क्या करेगा, किसी भी फाइल को आपका क्लोज कर देगा, क्लोज द फाइल, ठीक है। अब सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि एफ क्लोज को ज़रूरत क्यों पड़ती है यूज़ करने की। तो यहाँ पर इसके लिए ज़रूरत पड़ती है जैसे आपने कोई फाइल ओपन करी, ठीक है, इसमें आप कोई चेंजेस करवाए आपने, फिर आपका काम कंप्लीट हो गया तो आपने उसको क्लोज करवा दिया, पहला स्टेप ये, ठीक है, ताकि बाद में उसमें कोई चेंजेस ना कर सके, तो आपने उसको क्लोज करवा दिया। सेकंड चीज़ कि जो आपके रिसोर्सेज यहाँ पर एलोकेट हुए होंगे, जैसे आपने कोई फाइल खोली तो उसमें कोई रिसोर्सेज लगे होंगे, ठीक है, जैसे बफर साइज लगा होगा जो मैंने आपको बताया, ठीक है, तो वो बफर को फ्री करने के लिए आप क्या करते हैं, क्लोज का यूज़ करते हैं, ठीक है। और अगर आप क्लोज को यूज़ नहीं करते हैं एफ क्लोज को, तो एफ क्लोज ऑटोमेटिकली कॉल हो जाएगा। ऑटोमेटिकली कब कॉल होगा, प्रोग्राम के एंड में, और आपका प्रोग्राम कितना भी बड़ा हो सकता है, ठीक है। तो उस टाइम तक क्या होगा, आपका जो बफर होगा वो एलोकेट का एलोकेट ही रहेगा, ठीक है, उस फाइल के लिए। क्या पता, क्या पता आपका प्रोग्राम कितना बड़ा हो, तो कितनी देर तक ये रिसोर्सेज यहाँ पर लगे हुए हों, तो इन रिसोर्सेज को पहले ही फ्री कर दिया। जब ऐसे ही जैसे आपका काम कंप्लीट हो गया वैसे आपने इसको क्लोज कर दिया। तो सबसे पहला है एफ क्लोज जो मैंने आपको बता दिया। फिर बचा आपका Fseek और Ftell, ठीक है, जो हमने यूज़ किया है Fseek और Ftell.
देखिए Fseek को अगर सिंपल भाषा में बताऊं, जो आपकी जो पोजीशन होती है, ठीक है, उसके बारे में बताता है पोजीशन। अब पोजीशन किस चीज़ की, कोई भी आपका जैसे फाइल है उसमें कुछ डाटा है, जैसे A B C D E F, ये मेरा डाटा है, ठीक है, जी एच, इस तरीके से कुछ डाटा है, ठीक है, मैं यहाँ तक सी तक रीड कर चुका हूँ, तो फिर उसके बाद मैं इसके बाहर आ गया, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मेरे को याद रहे कि मैंने यहाँ तक पढ़ लिया है, तो मैं एक पॉइंटर ले लूँगा जो इस इसको पॉइंट करेगा, ताकि मैं इसके बाद वाले पॉइंट से आगे को रीड करना स्टार्ट करूँ, ठीक है। वरना क्या होगा, अगर मैं ऐसा कोई पॉइंटर नहीं रखूँगा तो हर बार ये स्टार्टिंग से ही रीड करेगा, क्योंकि उसको पता नहीं है कि कहाँ तक मैं रीड कर चुका हूँ या फिर मुझे दोबारा से रीड करना है नहीं करना है, तो मैं Fseek का यूज़ करूँगा। या फिर अगर मुझे कहीं पर कोई पर्टिकुलर पोजीशन पे पॉइंट आउट करवाना है तो फिर वहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, इस पॉइंटर Fseek का यूज़ कर सकता हूँ। तो Fseek क्या करता है, आपका पोजीशन को बताता है। और Ftell बताता है, Ftell क्या बताएगा, जहाँ पर आपका ये पॉइंटर होगा, जैसे मैंने यहाँ पर ये पॉइंटर बनाया, ठीक है, ये पॉइंटर जो डी को पॉइंट आउट कर रहा है, तो ये इसकी करंट पोजीशन बता देगा। क्या बताता है, आपकी करंट पोजीशन बताता है, ठीक है, करंट पोजीशन बताएगा। तो यहाँ पर देखिए Fseek के भी आपके Fseek में भी आपके क्या क्या वेरिएबल, क्या क्या आर्ग्यूमेंट पास होते हैं, उनके बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं, ठीक है। देखिए Fseek आपका जो वैल्यू रिटर्न करता है वो इंटीजर टाइप की वैल्यू रिटर्न करता है, ठीक है। ये तीन तरह का आर्ग्यूमेंट लेगा। सबसे पहले ये क्या लेगा, file stream, file pointer stream. तो इसका कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो हम पास करवा रहे हैं, जिसमें अपने डाटा हम ओपन करवा रहे हैं, एफपी जो हमारा एफपी जो हमारा पॉइंटर है, वहाँ पर मैं अपनी फाइल को ओपन करवा रहा हूँ, तो ये मुझे सबसे पहला पैरामीटर पास करना पड़ेगा। सेकंड पैरामीटर मैं क्या पास करूँगा, यहाँ पर ऑफसेट पास करूँगा। अब देखिए ऑफसेट क्या होता है ये समझेंगे अभी, और उसके बाद थर्ड क्या पास करूँगा, वेयरहेंस। तो ये तीनों चीज़ें क्या हैं ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ऑफसेट क्या है, let us suppose कीजिए मैंने यहाँ पर इस तरह से एक मेरे पास डाटा है A B C D E F इस तरीके से जी एच, ठीक है। यहाँ पर मेरा पॉइंटर जो है वो पॉइंट आउट कर रहा है, तो इस पॉइंटर के कितने आगे से स्टार्ट करना है, ऑफसेट कितना करना है, मतलब अगर अगर मेरा पॉइंटर यहाँ है तो मुझे स्टार्ट कहाँ से करना है, ठीक है। अगर मुझे स्टार्ट दो दो कदम आगे से करना है तो यहाँ पर मैं वैल्यू कैसे दूंगा, टू दे दूंगा। अगर मुझे सेम पोजीशन से स्टार्ट करना है तो यहाँ पर मैं जीरो दे दूंगा। अगर मुझे पीछे से स्टार्ट करना है इसकी दो पोजीशन पीछे से तो माइनस टू दे दूंगा, ठीक है। अगर मुझे चार पोजीशन आगे से करना है तो मैं फोर दे दूंगा। अगर पॉजिटिव के लिए आगे को बढ़ेगा, पॉजिटिव के लिए आगे को बढ़ेगा और निगेटिव के लिए पीछे को, और जीरो क्या करेगा, सेम पोजीशन पर पॉइंट आउट करेगा, मतलब कहाँ से स्टार्ट करना है। अगर पॉइंटर यहाँ से स्टार्ट पॉइंट आउट कर रहा है तो क्या पता मुझे दो कदम आगे से रीड करना हो या दो कदम पीछे से रीड करना हो या चार कदम पीछे से रीड करना हो, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगा ऑफसेट। तो ऑफसेट समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए वेयर हैंड्स आता है, इसमें आपके तीन पहले से ही आपके प्री डिफाइंड होते हैं, ठीक है। पहला हम लोग कहते हैं जिसको SEEK_SET, ठीक है। ये क्या करेगा, बिगनिंग ऑफ the file को पॉइंट आउट करेगा, बिगनिंग को, ठीक है, बिगनिंग ऑफ फाइल। इसका काम क्या है, बिगनिंग ऑफ द फाइल को पॉइंट आउट करना। सेकंड क्या है, सेकंड होता है आपका सी यू आर का मतलब क्या है, ये क्या करेगा, करंट पोजीशन को पॉइंट आउट करेगा। जो करंट पोजीशन होगी, ठीक है, फाइल पॉइंटर की, उसको पॉइंट आउट करेगा, current position of a file pointer, ठीक है। थर्ड इसमें एक और होता है सीक एंड। सीक एंड, अब देखिए सीक एंड क्या करेगा, जैसे आपको नाम से समझ में आ रहा है, ये कहाँ पर पॉइंट करेगा, एंड ऑफ द फाइल में, ठीक है। ये तीन आपको आर्ग्यूमेंट समझ में आ गए होंगे, सीक सेट, सीक करंट और सीक एंड, ठीक है। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर अपने प्रोग्राम में भी यूज़ की है। सबसे पहला एफ पी, यहाँ पर ऑफसेट जे रखा है जीरो, फिर सीक एंड, मतलब क्या करेगा, जो फाइल में जो डाटा लिखा होगा उसका जो एंड होगा, ठीक है, वहाँ ये पॉइंट आउट करेगा, ठीक है। ऐसा क्यों करवा रहे हैं, और मैंने आपको क्या बोला था कि ये दो तरह की वैल्यू रिटर्न करेगा, इंटीजर टाइप की वैल्यू रिटर्न करता है, ठीक है, एक ज़ीरो एक नॉन ज़ीरो। ज़ीरो मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर ये सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है, सक्सेस हो चुका है, वरना ये क्या हो चुका है, फेल हो चुका है अगर ये नॉन ज़ीरो वैल्यू पास करता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर Ftell यूज़ कर रखा है मैंने। अब देखिए Ftell क्या करेगा, Ftell आपका जो फाइल है पॉइंटर है उसको ले लेगा, ठीक है, और वहाँ पर जो पोजीशन है, ठीक है, पॉइंटर की, उसको बताएगा, ठीक है। तो हमारे केस में क्या हो रखा है, जैसे हमारे पास जो डाटा है, जैसे A B C D E F G H, तो हमारे पास डाटा है, इसके एंड में पॉइंट आउट करवा रहे हैं हम ये Fseek से, ठीक है, एंड में पॉइंट आउट करा रहे हैं। अगर एंड में पॉइंट आउट करा रहे हैं तो इसकी पोजीशन क्या होगी, zero one two three four five six, six position पे ये पॉइंट आउट कर रहा है हमारा पॉइंटर, ठीक है। Fseek एंड में पॉइंट का पॉइंट आउट कर रहा है, उससे पहले कितने अल्फ़ाबेट हैं यहाँ पर, जितनी इसकी लेंथ है, ठीक है। Ftell जो ये सिक्स पास कर रहा है उतने ही यहाँ पर अल्फ़ाबेट है, तो यहाँ पर मैंने लेंथ में इसको डाल दिया, ठीक है। क्या कहना चाह रहा हूँ, देखिए Fseek से क्या हो रहा है, Fseek से यहाँ पर सीक एंड में हम लोग भेज रहे हैं, ऑफसेट जीरो है, मतलब यहाँ पर ये क्या करेगा, फाइल के एंड में जाके पॉइंट आउट करेगा, ठीक है, फाइल के एंड में पॉइंट आउट करेगा, तो क्या होगा, यहाँ पर कौन सी पोजीशन पॉइंट आउट करेगा, सिक्स्थ पोजीशन को पॉइंट आउट करेगा। तो Ftell से क्या होगा, मुझे पता चलेगा कि ये सिक्स्थ पोजीशन पे है, और मुझे ये पता है कि यहाँ पर कैरेक्टर कितने डले हैं, सिक्स डले हैं, तो जिस पॉइंटर को पॉइंट आउट कर रहा है उतने ही उसके कैरेक्टर डले हैं, मतलब उस, उतनी ही उसकी लेंथ है, तो यहाँ पर मुझे लेंथ यहाँ पर मिल जाएगी। एफ क्लोज क्या करेगा, आपके फाइल को क्लोज कर देगा, और फिर मैं लेंथ की मदद से क्या करूँगा, इसको प्रिंट करा लूँगा, इसमें कितने कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। यहाँ से मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, इसको मैं यहाँ पर से रन करता हूँ। देखिए the length of the character in a file is eleven, eleven character है मेरी text test dot T X T file में, ठीक हो गया। तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं, फाइल को ओपन कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं। और आज हमने सीखा Fseek के बारे में, Ftell के बारे में और एफ क्लोज के बारे में, ठीक है। और डिफरेंट डिफरेंट आपके जो मेथड्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो इसमें फंक्शंस हैं, वो हम एक एक करके डिस्कस करते रहेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, good bye, take care.